नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, आपके लिए एक बहुत ही शानदार न्यूज़ मैं लेके आया हूँ। अब शिक्षकों को अगर कोई डराता है या धमकाता है या अधिकारों का हनन करता है तो उस पर FIR दर्ज होगी। बहुत अच्छी न्यूज़ है और इस वीडियो में हम डिटेल में जानेंगे कि क्या प्रक्रिया होगी अगर कोई किसी शिक्षक को डराता है, धमकाता है या अधिकारों का हनन करता है। पूरी डिटेल में जानेंगे हम आज की इस वीडियो में। साथियों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video व्हाट्सएप ग्रुप और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो चलिए जानते हैं पूरी प्रोसेस क्या है। अब शिक्षकों को डराने और धमकाने या अधिकारों के हनन पर सीधी FIR दर्ज होगी। FIR पीड़ित शिक्षक के राज्य में नहीं बल्कि दूसरे राज्य में दर्ज की जाएगी। यानी कि जिस जिस राज्य में शिक्षक पीड़ित है उसमें तो कर ही सकते हैं, इसके साथ साथ दूसरे राज्य में भी दर्ज कर सकते हैं। राष्ट्र निर्माताओं के अधिकारों की रक्षा और सुरक्षा के लिए राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षक अधिकार संरक्षण समिति का गठन हो चुका है। यानी कि एक समिति बनाई गई है, शिक्षक अधिकार संरक्षण समिति, जो शिक्षकों के तबादलों की धमकी देने, जैसे किसी शिक्षक के तबादले की धमकी कोई दे देता है, अपमानित करने या उनके सम्मान को ठेस पहुंचाने वाले लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई अमल में लाएगी। काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। इस समिति में राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय सम्मान प्राप्त देश भर के चौदह शिक्षकों के अलावा इलाहाबाद और मद्रास यानी चेन्नई उच्च न्यायालयों के दो अधिवक्ताओं को सदस्य बनाया गया है, जो कानूनी सलाह और अन्य कार्रवाई में सहयोग देंगे। समिति का एक ऑनलाइन पोर्टल जिस पर किसी भी राज्य का शिक्षक अपनी शिकायत दर्ज कर सकता है, एक पोर्टल भी बनाया गया है। कोई भी राज्य का शिक्षक अगर उसे समस्या है तो उस पर वो अपनी शिकायत दर्ज कर सकता है। शिकायत समिति के मुख्यालय में दर्ज होगी। साथ ही आरोपी के खिलाफ FIR भी पीड़ित शिक्षक अथवा आरोपी के राज्य में दर्ज न होकर अन्य राज्य में ही दर्ज की जाएगी। समिति की मुख्य कार्यकारिणी में महाराष्ट्र के doctor R S Salunkhe, Madhya Pradesh के पुष्पेंद्र राठौड़, बिहार के डॉक्टर बुद्धदेव मिश्रा, हरियाणा से अनिल यादव, उत्तराखंड से डॉक्टर डी एन भट्ट, केरला से डॉक्टर चिर चिपरोनकर, आंध्र प्रदेश से ज्योति राव, जम्मू कश्मीर से फरीदा सोगरे को शामिल किया गया है। वहीं सिरमौर के डॉक्टर संजीव अत्री को हिमाचल प्रदेश का प्रभारी नियुक्त किया गया है। डॉक्टर संजीव अत्री ने बताया कि समिति शीघ्र ही हर प्रदेश के शिक्षा मंत्रियों के साथ बैठक आयोजित करेगी। उन्होंने बताया कि समिति के अध्यक्ष डॉक्टर आर एस सालुके अगले माह के अंत तक हिमाचल पहुंचेंगे। समिति शिक्षकों का अपमान करने, छवि खराब करने, उन्हें बेवजह धमकाने और उनके अधिकारों का हनन करने जैसे मुद्दों पर कानूनी कार्रवाई करेगी। उन्होंने बताया कि प्रत्येक राज्य से प्राप्त होने वाली शिकायत पर पहले राज्य प्रभारी निजी स्तर पर जांच करेंगे, इसके बाद आगामी कानूनी कार्रवाई संबंधी प्रक्रिया अमल में लाई जाएगी। तो साथियों, काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। शिक्षक समाज और राष्ट्र का महत्वपूर्ण संगठन होने के बावजूद भी उन्हें तबादलों की धमकी मिलना, अपमानित करना और उन्हें सम्मान न मिलने जैसी घटनाएं सामने आती रही हैं। उन्होंने कहा, अब शिक्षकों के सम्मान से खिलवाड़ करना आसान नहीं होगा, इसके लिए समिति का गठन हो चुका है। तो साथियों, काफ़ी महत्वपूर्ण न्यूज़ है, समिति का गठन हो चुका है। तो अब अगर शिक्षकों को धमकाता है, ट्रांसफ़र की धमकी देता है कि मैं तुम्हारा ट्रांसफ़र करा दूंगा, या शिक्षकों के साथ अपमानित व्यवहार करता है, तो इस समिति में आप ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से अपनी शिकायत दर्ज कर सकते हैं और यही अपने राज्य में ही नहीं किसी दूसरे राज्य में भी दर्ज कर सकते हैं। तो साथियों, अगर आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो पे कमेंट्स करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ-साथ बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।